स्वागत है आप सभी का। नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ प्रीति। आइए शुरुआत करते हैं संसद में आज की सुर्खियों के साथ। संसद में बैंकिंग क्षेत्र की कथित अनियमितताओं पर चर्चा आज। Rajya Sabha में सांसद राजीव चंद्रशेखर करेंगे अल्पकालिक चर्चा की शुरुआत। lok Sabha में बिना मतदान वाले नियम एक सौ तिरानवे के तहत होगी बहस। Rajya Sabha में रखी जाएगी ऊर्जा संबंधी स्थायी समिति की रिपोर्ट। सांसद शमशेर सिंह मनहास करेंगे पेश। सांसद ए नवनीत कृष्णन करेंगे पेयजल और स्वच्छता मंत्रालय के कार्यकरण पर चर्चा की शुरुआत। Rajya Sabha के एजेंडे में मोटरयान विधेयक, यातायात नियमों के उल्लंघन पर भारी जुर्माने का प्रस्ताव पारित कराने पर होगा सरकार का जोर। स्टेट बैंक निरसन और संशोधन विधेयक Rajya Sabha में विचार और पारित कराने के लिए होगा पेश। बैंकों के विलय से संसाधनों का तर्कसंगत इस्तेमाल पर जोर। संसद के दोनों सदनों में आज बैंकिंग क्षेत्र में कथित अनियमितताओं पर चर्चा होगी। Rajya Sabha में अल्पकालिक चर्चा की शुरुआत सांसद राजीव चंद्रशेखर करेंगे। उनके अलावा सांसद नरेश गुजराल, अनिल देसाई, हरिवंश, रूपा गांगुली और आर के सिन्हा समेत विभिन्न दलों के सांसद भी चर्चा में हिस्सा लेंगे। सांसद सार्वजनिक क्षेत्रों के कुछ बैंकों में कथित अनियमितताओं और उन्हें रोकने में बैंकिंग विनियामकों की विफलता पर अपने अपने विचार और सुझाव रखेंगे। वहीं lok Sabha में भी आज बैंकिंग क्षेत्र में कथित अनियमितताओं पर चर्चा होगी। सदन में चर्चा की शुरुआत रिवोल्यूशनरी सोशलिस्ट पार्टी सांसद एन के प्रेमचंद्रन करेंगे। उनके अलावा कांग्रेस सांसद के सी वेणुगोपाल समेत विभिन्न दलों के सांसद चर्चा में हिस्सा लेंगे। ये चर्चा नियम एक सौ तिरानवे के तहत होगी। इस नियम के तहत चर्चा के बाद वोटिंग का प्रावधान नहीं है। सांसद चर्चा के दौरान बैंकिंग क्षेत्र की कमियों और इससे जुड़ी कथित अनियमितताओं के बारे में अपने विचार रखेंगे। साथ ही वो इन अनियमितताओं से देश की अर्थव्यवस्था पर पड़ने वाले असर का मुद्दा भी चर्चा के दौरान उठाएँगे। इस मुद्दे को कल भी lok Sabha की कार्यसूची में शामिल किया गया था, लेकिन गतिरोध की वजह से चर्चा शुरू नहीं हो पाई। और इस समय सीधा संसद भवन परिसर का रुख करेंगे संसदीय मामलों के संपादक अरविंद कुमार सिंह हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अरविंद जी, शुरुआती दो दिन गतिरोध की भेंट चढ़ चुके हैं। आज दोनों सदनों में बैंकिंग क्षेत्र की अनियमितता के मुद्दे पर चर्चा होगी। संसद के दोनों सदनों में विपक्षी दलों की अपनी अपनी मांगे हैं, हर कोई अपने मुद्दे पर बहस की जिद पर अड़ा हुआ है। ऐसे में क्या संभावनाएँ हैं इन तमाम स्थितियों को देखते हुए?
देखिए प्रीति, जहाँ तक गतिरोध की बात है, ये सही है कि केवल तेईस दिनों में बहुत सारे काम काज हैं जिनको सरकार को निपटाना है और सरकार खुली चर्चा के लिए तैयार है। कल ये बात जो है प्रधानमंत्री ने भी साफ तौर पर कहा है।
हम्म।
उसके बाद उम्मीद ये की जाती है, आज देखिए दोनों सदनों में, Rajya Sabha में जो है अपर हाउस में ये अल्पकालिक चर्चा में और lok Sabha में 193 के तहत जो है इस पर बैंकिंग सेक्टर को लेकर के चर्चा होने जा रही है, जो काफ़ी महत्वपूर्ण चर्चा है, जिसमें ये आखिर गड़बड़ियाँ कब से शुरू हुई हैं, उसका क्या सॉल्यूशन हो सकता है, सरकार भी उसके लिए तैयार है, कई नए नियामक उपाय जो है उसके लिए तलाशे जा रहे हैं।
जी। हम्म। हम्म।
तो कुल मिलाकर के जो है एक महत्वपूर्ण चर्चा हो सकती है, क्योंकि सरकार भी तैयार है और अपोजिशन भी इस पर चर्चा में बेशक हिस्सा लेना चाहता है।
हम्म।
तो काफ़ी कुछ आपस में एक दूसरे में संवाद हुआ है, तो मुझे लगता है कि शायद आज बेहतर तरीके से जो है इस पर चर्चा शुरू हो, क्योंकि प्रीति बहुत सीमित समय में बहुत सारे काम हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
उन्नीस बीस तारीख के पहले ही जो है जो बजट है उसको पारित कर देना है, बहुत सारे और काम हैं जिसको कहिए जो तमाम मंत्रालय हैं उनके अनुदान मांगों पर चर्चा होनी है।
हम्म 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 हम्म
और कल बीएसी ने जो है lok Sabha में छः ऐसे मंत्रालय हैं जिनके कामकाज को लेकर के उन पर व्यापक चर्चा के लिए सहमत दी है। चार मंत्रालय जो है वो जिन पर चर्चा Rajya Sabha में होगी, तो काम काफ़ी है और इसलिए जो है मुझे लग रहा है आगे शायद उम्मीद की जानी चाहिए कि बेहतर चर्चा होगी।
हम्म।
जी।
बिल्कुल, और ऐसी उम्मीद हम भी करेंगे। फिलहाल अरविंद जी आप हमारे साथ बने रहिए, आगे के जो लिस्टेड कामकाज है उनके बारे में बात करेंगे। Rajya Sabha में आज पेयजल और स्वच्छता मंत्रालय के कामकाज पर भी चर्चा होगी। चर्चा की शुरुआत अन्ना द्रमुक सांसद ए नवनीत कृष्णन करेंगे। इस दौरान सभी दलों के सांसद मंत्रालय की नीतियों और कार्यप्रणाली पर विचार सदन में रखेंगे। चर्चा के आखिर में केंद्रीय पेयजल और स्वच्छता मंत्री उमा भारती जवाब भी देंगी। बहस के दौरान विपक्षी सांसदों को मंत्रालय की नीतियों की आलोचना और सुझाव देने का मौका मिलता है। वहीं सत्ता पक्ष के सांसदों के लिए ये मंत्रालय के फैसलों का फायदा बताने का अवसर होता है। अरविंद कुमार सिंह हमारे सहयोगी हमारे साथ बने, उनका हम रुख करेंगे। बाकी जो तमाम कामकाज निपटाए जाने हैं, संसदीय स्थायी समिति की रिपोर्ट की बात करें या बाकी जो कामकाज आज लिस्टेड हैं, इसके हिसाब से कितना अहम रहने वाला है उच्च सदन में आज का कामकाज?
जी देखिए उच्च सदन में आज से जो है मंत्रालयों के कामकाज की चर्चा पर चर्चा की शुरुआत हो रही है, जिसमें जो है मतलब पेयजल और स्वच्छता मंत्रालय जो कि एक नया मंत्रालय क्रिएट किया गया और काफ़ी अहम है, क्योंकि ग्रामीण इलाकों में आज भी बहुत सारे प्रगति के बाद भी पेयजल का संकट बना हुआ और स्वच्छता एक मसला रहा है जिसको सरकार ने टॉप एजेंडे पे लिया है।
हाँ। हम्म।
तो मुझे लग रहा है इस पर इन डेप्थ एनालिसिस करेंगे और जो बजट आवंटन हुआ है वो कितना हुआ है वो और बढ़ाया जाना चाहिए या क्या और चैलेंजेज होने चाहिए, इन सारे मसलों को लेकर के निश्चित तौर पर जो है काफ़ी गंभीर चर्चा होने जा रही है और lok Sabha में भी इसी तरीके से।
हम्म।
अच्छा, दूसरी चीज़ ये है प्रीति की इसके बाद जो है पेयजल और स्वच्छता मंत्रालय के से चर्चा की शुरुआत होगी। इसके बाद होम मिनिस्ट्री है, फूड प्रोसेसिंग मिनिस्ट्री है, इन सब पर भी Rajya Sabha में चर्चा होनी है।
हम्म। हाँ।
तो ये ये और स्टैंडिंग कमेटियाँ, जैसे कि आज देखिए आप जो है जो ऊर्जा संबंधी स्थायी समिति है जिसके तहत कई विभाग और मंत्रालय आते हैं, उनको लेकर के भी चर्चा, उनको उनकी स्टैंडिंग कमेटियों की रिपोर्ट भी रखी जानी है।
हम्म।
जो बीच में दोनों सत्रों के मतलब बजट सत्र के दोनों जो चरण हैं उनके बीच में स्टैंडिंग कमेटियों ने काफ़ी गहन बैठकें की हैं और उनकी रिपोर्ट धीरे धीरे करके आ रही।
जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
कल ही देखिए चौदह विभाग और मंत्रालयों की रिपोर्टें आई हुई थी, जो है जो चार मंत्रालयों से, जो चार समितियों से संबंधित है।
हाँ। जी।
तो कुल मिलाकर के काफ़ी कुछ कई कमेटियों की मीटिंग आज भी हो रही है पार्लियामेंट हाउस में।
जी।
तो ये काफ़ी कुछ कामकाज जो कि पर्दे के पीछे चलते हैं, जिसको कहिए कि स्टैंडिंग कमेटी की रिपोर्टें हैं, वो सारी जो है इस पर काम चल रहा है इस समय।
बिल्कुल। हम्म।
प्रीति।
जी। बहुत बहुत शुक्रिया अरविंद कुमार सिंह आपका इस तमाम बातचीत के लिए और इस जानकारी को हम तक पहुंचाने के लिए। और अब आज के विधायी कामकाज की बात करें तो Rajya Sabha में आज मोटर यान संशोधन विधेयक 2017 पर विचार होगा। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी 1988 के कानून का और संशोधन करने वाले विधेयक को पारित करने का प्रस्ताव करेंगे। Rajya Sabha की प्रवर समिति ने इस विधेयक की पड़ताल के बाद कई अहम सुझाव दिए हैं। विधेयक में यातायात नियमों के उल्लंघन पर भारी जुर्माना लगाने का प्रस्ताव है। इसके अलावा शराब पीकर गाड़ी चलाने पर दस हजार रुपए तक का जुर्माना और हिट एंड रन मामले के लिए दो लाख रुपए का मुआवजा शामिल है। सड़क दुर्घटना में मौत होने की स्थिति में दस लाख रुपए तक के मुआवजे का प्रावधान विधेयक में किया गया है। विधेयक lok Sabha से पारित हो चुका है। Rajya Sabha में आज स्टेट बैंक निरसन और संशोधन विधेयक 2017 पर भी चर्चा होगी। वित्त मंत्री अरुण जेटली इसे पारित कराने का प्रस्ताव करेंगे। इसके जरिए भारतीय स्टेट बैंक अधिनियम उन्नीस सौ उनसठ और स्टेट बैंक ऑफ हैदराबाद अधिनियम 1956 को निरस्त करने और भारतीय स्टेट बैंक अधिनियम 1955 का और संशोधन किया जाना है। विधेयक का मकसद इन बैंकों के विलय से संसाधनों का तर्कसंगत इस्तेमाल करना है, जिससे लागत में कमी आएगी और बैंक के मुनाफे में इजाफा होगा। इससे उपभोक्ताओं को सस्ती दरों पर ऋण उपलब्ध कराया जा सकेगा और उन्हें बेहतर सेवा मिलेगी। Lok Sabha से विधेयक पहले ही पारित हो चुका है। और एक नजर lok Sabha के एजेंडे में आज के अहम विधायी कामकाज पर। केंद्रीय मंत्री संतोष कुमार गंगवार उपदान संदाय संशोधन विधेयक 2017 पर चर्चा और इसे पारित कराने का भी प्रस्ताव पेश करेंगे। इस विधेयक में संदाय अधिनियम 1972 का और संशोधन करने का प्रस्ताव किया गया है। वहीं कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद विनिर्दिष्ट अनुतोष संशोधन विधेयक 2017 को विचार और पारित कराने के लिए पेश करेंगे। Lok Sabha में आज वित्त वर्ष 2018-19 से जुड़ी रेलवे की अनुदान मांगों पर चर्चा होगी। चर्चा के बाद इस पर मतदान भी होगा। वहीं Rajya Sabha में आज कई मंत्रालयों और विभागों से जुड़े अहम पत्र भी रखे जाएंगे। केंद्रीय मंत्री संतोष कुमार गंगवार, महेश शर्मा, गिरिराज सिंह, हंसराज गंगाराम अहिर, किरेन रिजिजू और सी आर चौधरी आज अपने अपने मंत्रालयों से संबंधित पत्र सदन में पेश करेंगे। इसके अलावा Rajya Sabha में आज विभाग संबंधित ऊर्जा संबंधी संसदीय स्थायी समिति का प्रतिवेदन पेश किया जाएगा। शमशेर सिंह मनहास और विप्लव ठाकुर ये प्रतिवेदन सभा पटल पर रखेंगे।
Rajya Sabha में आज पूर्व सदस्य डॉक्टर जिनेन्द्र कुमार जैन को श्रद्धांजलि दी जाएगी। सभापति एम वेंकैया नायडू सदस्यों को डॉक्टर जिनेन्द्र कुमार जैन के निधन की सूचना देंगे। पूर्व सदस्य के लिए कुछ देर का मौन भी रखा जाएगा। बात प्रश्नकाल की। Rajya Sabha में आज कई अहम मंत्रालयों से जुड़े प्रश्न पूछे जाएँगे और संबंधित मंत्रालय के मंत्री इन सवालों का जवाब देंगे। एक नजर Rajya Sabha में पूछे जाने वाले अहम प्रश्नों पर।
Reports of the department related to Parliamentary Standing Committee on Agriculture.
सदन में प्रश्नकाल की शुरुआत गृह मंत्रालय से जुड़े सवाल से होगी। सांसद विवेक गुप्ता पूछेंगे, विद्वेष वाले भाषण को परिभाषित करने और इस पर रोक लगाए जाने के लिए उपबंधों को शामिल किए जाने के लिए आईपीसी और दंड प्रक्रिया संहिता में संशोधन किए जाने के संबंध में विधि आयोग के प्रतिवेदन संख्या दो सौ सड़सठ में अंतर्विष्ट सिफारिशों पर सरकार द्वारा उठाए गए कदमों का ब्यौरा क्या है? सांसद संतियोस कुजूर का सवाल भी गृहमंत्री से होगा। वो पूछेंगे, क्या सरकार को असम की बराक घाटी में विभिन्न गुटों द्वारा हाल ही में उत्पन्न की गई और वहां व्याप्त अशांत स्थिति की जानकारी है? सांसद हुसैन दलवई का सवाल गृहमंत्री से होगा। वो पूछेंगे, क्या सरकार को शत्रु संपत्ति अधिनियम उन्नीस सौ अड़सठ के अधीन वक्फ संपत्तियों का अधिग्रहण करके अन्य प्रयोजनों के लिए इनका प्रयोग करने का अधिकार है? सांसद नीरज शेखर का सवाल श्रम और रोजगार मंत्री से होगा। वो पूछेंगे कि अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के हाल ही के प्रतिवेदन के अनुसार भारत में क्रमशः साल 2018 और 2019 में बेरोजगारी बढ़ने की संभावना है। सांसद महेश पोद्दार का सवाल गृह मंत्री से होगा। वो पूछेंगे, सरकार ने सीमावर्ती क्षेत्र विकास कार्यक्रम के तहत उत्तर पूर्वी क्षेत्र के विकास के लिए अभी तक क्या-क्या कदम उठाए हैं? सांसद मोतीलाल वोरा का सवाल श्रम और रोजगार मंत्री से होगा। वो पूछेंगे, सरकार द्वारा भवन और अन्य सन्निर्माण कर्मकार अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे के अधिनियमन के बाद उपकर लगा दिसंबर 2017 तक कितनी धनराशि संग्रहित की गई है? इसके अलावा सदन में वाणिज्य और उद्योग, संस्कृति, गृह, सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यम, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस, कौशल विकास और उद्यमिता, इस्पात और पर्यटन मंत्रालय से जुड़े सवाल पूछे जाएंगे।
Reports of the department related to Parliamentary Standing Committee on Agriculture.
Bureau report, Rajya Sabha TV. और इसी के साथ फिलहाल संसद में आज में इतना ही। छोटे से ब्रेक के बाद देखिए टुडे इन पार्लियामेंट। नमस्कार।